किसान भाइयों, फसलों में पौधे मुरझाना, पौधे सूख जाना या फिर जिसे jhulsa rog कहते हैं, ये सब होता है Wilt रोग के वजह से। ये Wilt रोग एक ऐसी रोग है जिससे लगभग देश के सभी किसान परेशान हैं, क्योंकि ये लगभग सभी प्रकार के फसलों में होता है और जब भी होता है फसल को पूरी तरह से बर्बाद कर देता है। क्योंकि इस Wilt रोग से पत्ते मुरझा जाते हैं, फिर धीरे धीरे पूरा पौधा ही सूख जाता है और ये बहुत ही तेज़ी से पूरे प्लॉट में फैलता है। मतलब एक पौधे से दूसरे जो स्वस्थ पौधे हैं उन पे ये बहुत ही तेज़ी से अटैक कर देता है। और सबसे बुरी बात यह है कि ये आसानी से कंट्रोल नहीं होता है, क्योंकि किसानों को इसकी सही जानकारी नहीं है, ये क्यों होता है, इसको कंट्रोल कैसे करना है। इसीलिए आज के इस वीडियो में जानेंगे ये क्यों होता है और इसको कंट्रोल कैसे करना है। तो किसान भाइयों, ये Wilt रोग उन किसानों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है जो बेल वर्गीय और सब्जी वर्गीय फसलों की खेती करते हैं, जैसे तरबूज, खरबूज, खीरा, लौकी, करेला, उसके बाद मिर्च, टमाटर, बैगन, यहाँ तक कि गन्ने और arhar के किसानों को भी ये बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाता है। ये Wilt रोग तीन प्रकार के होते हैं। पहला है फंगल Wilt, जो फंगस के वजह से होता है, इसे fusarium wlit भी कहते हैं। दूसरा है becterial wilt, ये बैक्टीरिया की वजह से होती है, इसीलिए इसको becterial wilt कहते हैं। और तीसरा है nematode wilt, और ये बातें बहुत सारे किसानों को नहीं पता है, इसी वजह से किसान इनको सही तरीके से कंट्रोल नहीं कर पाता है, क्योंकि तीनों Wilt तीन कारण से होते हैं, तो तीनों को कंट्रोल करने का तरीका भी तीन अलग अलग होगा। लेकिन किसानों को ये बातों की जानकारी ना होने के कारण किसान अंधाधुंध ड्रिंचिंग करते हैं दवाइयों का। अगर अंधेरे में तुक्का लग गया तो ठीक है, वरना पूरी फसल बर्बाद हो जाती है। इसीलिए Wilt को कंट्रोल करने से पहले Wilt को पहचानना बहुत ज़रूरी है कि फसलों में कौन सा Wilt का अटैक हुआ है। जैसे तीसरा वाला जो Wilt है nematode wilt, इसको आप आंखों से देख के पता कर सकते हो। ये पौधे की जड़ों में यानी रूट में होती है और जब भी रूट में गांठ बनने लगे तो समझ लीजिए कि ये nematode wilt का अटैक हुआ है। इसके बाद जो पहला और दूसरा Wilt है, फंगल Wilt और becterial wilt, इसको पहचानने में थोड़ा दिक्कत हो सकता है क्योंकि ये काफ़ी हद तक एक ही तरह के होते हैं और ये मिट्टी के नीचे रूट में नहीं होता है nematode wilt की तरह, ये पौधे के इन हिस्सों में होता है जिसको आप नॉर्मली आंखों से देख के पता भी नहीं कर पाओगे। इसकी पहचान करने के लिए, मतलब ये फंगस के वजह से Wilt हुआ है या बैक्टीरिया के वजह से Wilt हुआ है, इसके लिए आपको सबसे पहले एक कांच की ग्लास लेनी चाहिए और उस ग्लास में पानी भरिए और फिर पौधे के जड़ों को इस तरह से तिरछे काटिए, फिर उसको उस पानी वाले ग्लास में डालिए और उसमें से अगर इस तरह के मिल्की सब्सटेंस या रस निकलने लगे तो समझ लीजिए ये becterial wilt का अटैक हुआ है। और अगर इस तरह के मिल्की सब्सटेंस या रस ना निकले तो समझिए वो फंगल Wilt का अटैक हुआ है आपके फसलों में। तो उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे किस तरह से आपको Wilt की पहचान करनी है। nematode wilt रूट में होती है और रूट में गांठ बनने लगती है, और becterial wilt में पानी वाले ग्लास में मिल्की सब्सटेंस निकलेगा और फंगल Wilt में ये नहीं निकलेगा। तो इन तीनों Wilt को पहचानने का ये सबसे आसान और सबसे सहज तरीका है। अब बात करते हैं Wilt कैसे हमारे पौधों को नुकसान पहुंचाता है, मतलब क्यों हमारे पौधे मुरझा जाते हैं और फिर धीरे-धीरे सूख जाते हैं। उसके बाद बात करेंगे कि इसको कंट्रोल कैसे करना है। तो देखो, पौधे को स्वस्थ और हरा भरा रहने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है न्यूट्रिशन, जो पौधे को मिट्टी से मिलती है, और इसी चीज़ को ब्लॉक करने का काम करता है Wilt रोग। इसको अगर आसान भाषा में समझाऊं तो पौधे की जड़ों से जो ऊपर तक न्यूट्रिशन जाता है वो जाता है झाइलम के द्वारा। ये एक प्रकार की पाइपलाइन ही होती है पौधों के अंदर और इसी में विल्ट रोग लगता है और इसको बुरी तरह से नष्ट कर देता है, जिससे पौधे के ऊपर तक न्यूट्रिशन नहीं जा पाता है और पौधे मुरझाने लगते हैं, फिर धीरे धीरे पौधा ही सूख जाता है। और इसी तरह से nematode wilt भी रूट्स को ब्लॉक कर देती है, जिससे रूट्स पौधों को न्यूट्रिशन नहीं दे पाते हैं और ये भी एक वजह बनती है पौधे मुरझाने के, सूख जाने के, जिसे jhulsa rog भी कहते हैं। बहुत सारे किसान इसको ukta rog भी कहते हैं। अब बात करते हैं सबसे ज़रूरी कि इस विल्ट रोग को कंट्रोल कैसे करना है। तो देखो, विल्ट रोग तीन प्रकार के होते हैं, तीनों तीन अलग अलग कारण से होता है, इसीलिए तीनों के बारे में अलग अलग डिटेल में जानेंगे। लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली बेल की घंटी भी दबा लो, ताकि मेरा मनोबल और ज़्यादा बढ़े और मैं इसी तरह के आपके लिए वीडियोज़ बनाता रहूँ। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, इससे दूसरे किसानों को भी मदद मिलता है और मुझे भी अच्छा लगता है जब आपका कमेंट आता है। अब वीडियो में वापस आते हैं और बात करते हैं इस विल्ट को कैसे कंट्रोल करना है। तो देखो, विल्ट को पूरी तरह से 100% कंट्रोल करने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे प्रॉपर वाटर मैनेजमेंट करनी चाहिए। प्रॉपर वाटर मैनेजमेंट का मतलब ये है कि ना खेत में ज़्यादा सूखा हो और ना ही ज़्यादा पानी हो, मतलब ऐसा नहीं कि पौधे के जड़ों में पूरा पानी जमा हुआ हो कई दिनों से, ये भी नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा सूखा भी नहीं होनी चाहिए, मतलब प्रॉपर नमी मेंटेन होनी चाहिए। उसके बाद दूसरा जो है, आप सिलिकॉन का ज़्यादा से ज़्यादा पौधे की जड़ों में इस्तेमाल कर सकते हो। इससे क्या होगा कि पौधे की जड़ों का विकास अच्छा होगा और पौधे की जो जड़ों की सेल वाल होती है वो भी मजबूत होगी। इससे विल्ट की अटैक होने का संभावना बहुत ही कम हो जाता है। और तीसरा जो है वो है खरपतवार, मतलब बहुत सारे खरपतवार ऐसे होते हैं जिनमें nematode wilt, becterial wilt और फंगल विल्ट का अटैक बहुत ही तेज़ी से होता है या फिर पहले से ही उनमें रहता है। तो इससे क्या होगा कि आपके जो फसल है वो भी संक्रमित हो सकता है, इसीलिए खरपतवार को ज़्यादा बढ़ने ना दे अपने खेतों में। इसके बाद सबसे बेस्ट और कारगर जो तरीका है वो है दवाइयों की ड्रेंचिंग। अगर आप प्रिवेंटिव में ड्रेंचिंग करेंगे तो कोई सस्ता सा दवाई ही लीजिएगा, इससे आपकी खर्च भी बचेगा और आपकी फसल भी हरा भरा और स्वस्थ रहेगा। अब अगर बात करें कि आफ्टर अटैक यानी विल्ट का अटैक फसलों में होने के बाद कौन सी दवाई लेनी चाहिए और कितनी लेनी चाहिए, तो देखो, अगर आपके फसलों में nematode wilt का अटैक हुआ है तो आपको नेमाटिसाइड का इस्तेमाल करना होगा। जैसे आप बायर का वेलम प्राइम एक एकड़ के लिए 500 सौ एम एल ड्रेंचिंग कर सकते हो और इसके एक बार के ड्रेंचिंग से ये आपको कम से कम 100 दिनों तक nematode wilt से बचा के रखेगा। लेकिन वेलम प्राइम थोड़ा महंगा आता है और अगर आप सस्ते दवाई की तलाश में हैं तो आप कुछ इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट वाला, ये आपको एक एकड़ के लिए एक लीटर ड्रिंचिंग करनी है। इसके अलावा आप एक्टारा ले सकते हो 500 ग्राम एक एकड़ के लिए, इसका भी ड्रिंचिंग करना है। ये सब आपको 30 दिन बाद बाद करना होगा, मतलब इन सब से आपको 30 दिनों तक रिजल्ट मिलेगा और वेलम प्राइम से आपको 100 दिनों तक मिलेगा। तो ये आपको देख लेना है आपके क्रॉप के हिसाब से कौन सी आपके लिए सूटेबल है।
अब बात करते हैं अगर आपके फसलों में फंगल विल्ट का अटैक हो, जो फंगस के वजह से होता है, तो आपको कौन सी दवाई लेनी चाहिए। और इसमें पहले नंबर पे है बाविस्टीन। ये आपको एक एकड़ के लिए एक के जी ड्रेंचिंग करनी होगी। इसके अलावा आप रोको भी ले सकते हो, इसका डोज भी सेम है एक के जी एक एकड़ के लिए, और ये भी ड्रेंचिंग करनी है। इसके अलावा आप जो है रेडोमिल भी ले सकते हो एक एकड़ के लिए 500 ग्राम, और इन सब का रिजल्ट आपको 30 दिनों तक मिलेगा। इन सब का ड्रेंचिंग आपको रोटेशन में करना है, मतलब आज अगर बाविस्टीन का ड्रेंचिंग करेंगे तो नेक्स्ट 30 दिन बाद जो आपको ड्रेंचिंग करनी है उसमें आप रोको या रेडोमिल ले लीजिएगा। उसके बाद फिर से आप बाविस्टीन ले सकते हैं। इस तरह से आपको रोटेशन कर करके स्प्रे करना है, चाहे वो आप nematode wilt के लिए करें या फिर जो है becterial wilt के लिए करें या फिर इसके लिए करें फंगल विल्ट के लिए। वरना बार बार एक ही दवाई के इस्तेमाल के वजह से जो रोग है, फंगस है या बैक्टीरिया है या जो भी है, वो उन दवाइयों के प्रति रेजिस्टेंस क्रिएट कर लेता है, जिससे आपको ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिल पाता है उन दवाइयों से, और आपकी खर्च भी हो जाती है, मेहनत भी बर्बाद हो जाती है और फसल भी बर्बाद हो जाती है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। अब अगर बात करें कि becterial wilt का अटैक होने पर आपको कौन सी दवाई लेनी चाहिए, तो देखो सच्चाई के साथ अगर बताऊं तो becterial wilt को कंट्रोल करने के लिए मेरे नज़र में जो एक ही दवाई है जो अच्छे से becterial wilt को कंट्रोल कर लेता है वो है कॉपर सल्फेट। इसके अलावा मेरे नज़र में कुछ अच्छा है नहीं जो becterial wilt को अच्छे से कंट्रोल कर ले। और इसकी आपको ड्रेंचिंग कितनी करनी है एक एकड़ में, तो 500 ग्राम आपको कॉपर सल्फेट ड्रेंचिंग करनी है एक एकड़ में। लेकिन ड्रेंचिंग से पहले आपको अच्छे से जान लेना है कि आपके फसलों में कौन से विल्ट का अटैक हुआ है, मतलब पहचान कर लीजिएगा कौन से विल्ट का अटैक है, उसके बाद उस हिसाब से आपको ड्रेंचिंग करनी है। और अगर आपके पौधे की पत्तियां मुड़ने लगी, यानी पत्ता मरोड़ रोग जिसे लीफ कर्ल वायरस भी कहते हैं, अगर इसका अटैक आपके फसलों में हो गया या फिर आप चाहते हैं कि इस वायरस का अटैक आपके फसलों में कभी भी ना हो, तो आप इस वीडियो पे क्लिक करिए। मिलेंगे इसी वीडियो में।